नमस्कार दोस्तों सुवागत है आपका हमारी यूटुब चैनल उत्राखंड नोलिज में और आज फिर से हम काफी ज़्यादा इंट्रेस्टिंग वीडियो आपके लिए लेकर आए हैं जो की आज उत्राखंड और हिंदी से रेटिड काफी ज़्यादा यह मैतरपून परसन ह उकक्रिश मटाष्त चीन के का दोचाईर इंटाम आठाए इनको आज उंक्प सम परिगें घृक जो हम जीवन परीजयत सार उपर थम देगें तो चलिए शुरू करते हैं करो जो इनका मूल नाम था वहा है रमेश ऋंदर सिंग मठियानी अर्थात इनको आज़ली पर मॉर नाम रमेशंद्र सिंग मट्यानी है और देखो इनका जनम में जरू याद रखना है क्योंकि है एक्जाम में आ चुगा है इनका जनम हुआ था 14 अक्टूबर सन 1931 को बाड़े चीना अलमोडा बाड़े चीना अलमोडा वही पर है जहां पर लाखु उडियार है तो बाड़े चिना के इनका जनम हुआ था 14 अक्टूबर सन 1931 को इनके पिता का नाम बिशन सिंग मट्यानी इनके पिता का नाम है और इनकी पतनी का नाम है नीला मट्यानी नी बासे हैं इनके उपन्यास सरोपृत हम आपको उपन्यास इनके लिहलेने हैं क्यूंकि इसके बाद हम आपको इनकी सब्सर्जट करें कि इनके बारे में घ्रमादा बैन धाने घंगूबाई का कीडि़ा तब निर री से बोरी बंदर तक बोरी बली से बोरी बंदर इनका सरुप्रतम उपन्यास से लेकर यहाँ पर हमने लिख चुके हैं इनके उपन्यास के बारे में तो आप इनके उपन्यास जैसे भी आप चाहते हो आसे लिख सकते हो तो किस्सा नरमता बेन गंगुबाई का पुनर जनम के बाद बावन नदियों के शंगव पर आकाश कितना अनन्त है उगते सूरज की किरण भागे हुए लोग चन ओरतों का सहर मुठ भेड देरे वाला बोरी बरी से बोरी बंदर जो किया पहला उपन्यास इनका सेलेस मठ्या लिखते हैं तो को इनकी ट्रिक है कि जो सेलेश मठ्यानी है ना सेलेश मठ्याने जी लिखते हैं नरमादा बैन गंगुबाई का एक किस्सा तो हम यह आप लिखेंगे किस्सा नरमादा बैन गंगुबाई का यह लिखते हैं कि इसके अंदर कि पुनर जनम के बाद बावन न पुनर जर्म के बाद बावन अदियों के संगम पर आकाश में उगते सुरज की किरण के साथ भागे हुए लोग चंद ओरतों के सहर में मुट भेड में डेरे वाले के सारे बंदर सरप हंस कबूतर चोट चोटे पकसी भगा दिये और फिर होलदार के डर से देखो इसके आगे इनके निबंद सुर हो जाएंगे एक ट्रिक के अंदर हम आपको इनके निबंद भी पताएंगे तो आदे को यह लिखते हैं सलिश मट्यान जी किस साने नमदा बैन गंगुबाई का यह कहते हैं कि जहाँ पर बावन नदियों का जो संगम है वहाँ पर आकाश में उगते कि उगते सूरज के साथ उगते सूरज की किरन के साथ उगते सूरज की किरन के साथ भागे हुए लोग कुछ भागे हुए लोग है यहाँ पर आपको ठीक तो नहीं बनेंगे पर बना सकते हैं कुछ भागे हुए लोग मुठ भेड में यहाँ पर मुठ भेड में सारे चंद औरतों के सहर में एक सहर है चंद औरतों का सहर में मुट भेड़ हुई इनकी और बीच में इसका डेरा है यहाँ पर यह देरे वाले के साथ मुट भेड़ करते हैं जो भागे वे लोगे और इसके अंदर जो सारे के सारे बंदर थे सरप थे हंस से कबूत तर छोड़े पकसी थ एक होलदार आते हैं यहां पर फिर यहां से बागे पे लोगSK सब्सक्राइब होते हैं मुख्य धरा में कागज की एक नाव है, मुख्य धरा में लेखक की हिश्यत से लिखते हैं, यह जो कागज की नाव में बैठते हैं और फिर लेखक की हिश्यत से लिखते हैं कि जनता और साहितिय कभी कबार राष्टिता को चुनोतिया देते हैं, जो राष्टित सरम का महतो है देखो जैसे ही महोलदार की डर से भागेंगे और इनके पास एक कागज की नाओ है एक कागज की नाओ में यह मुख्य धरा यहाँ पर बना लेते हैं यह मुख्य धरा है भाई मुख्य धरा काँची नाओ लेकर मुख्य धरा में लेखक की हैसद से यह वागय वे लोग थे यह भागय वे लोग यहाँ पर कुछ ही इस परकार से बेटे हैं मुख्य धरामें लेखक कीdograh इससे अब ही लिखते हैं यह लेखक की ऐससे लिखते हैं कि जंता और साहित्य कभी कभार कभी कभार राष्टिता को चुनोतियात देते हैं जो राष्टिये शरम का महत्तु है यह हैं इनकी निभंध है तो कागज की नाओ इनका निबंद है, मुख्य दरा का सवाल इनका एक निबंद है, लेखा की हैश्यत से इनका निबंद है, जनता और साहित्य है, कभी कबार है, राष्टिता की चुनोतियां है, राष्टिय सरम का महतो इनके परमुख निबंदों में से एक है तो आगे देखते हैं कहानी शंग्रह को देखते हैं कि यह तो तीन है इनकी क्यार्ट रिख बनाएं कि दो दुखों का एक दुख है जब दो दुख एक साथ मिल जाएंगे तो वह सुख हो जाएगा अरथा, दो दुकों का एक शुकिन का एक कहानी संगरा हैं मेरी कहानिया मेरी 33 कहानिया, जणगल में मंगल इनका कहानी संगरा है, इनके बाल शाहित्यों को हम पढ़ें, इसमरो फियोवर करने करhem वैसी हेलकिजी है। देखो सिंदू पर चुहिया राणी का घर। या कह सकते हैं कि सिndू पर चुहिया राणी। घर छोड़ दीजेए। ऐसे याद रखेंगे। सिंदू से सिंदू और गंगा चुया से चुया का दूला रानी गोरेया सिंदू पर चुया रानी आप इसको ऐसे याद रखेंगे या आप इसको घर को चाहिए काट सकते हैं इनकी लोग कताए है देखो इनकी लोग कताए सिंपल यह है लोक कथाई इनके सिंपल यह है लोक कथाई को आप कैसे जाद करेंगे कि किस के राम कैसे राम इनका एक लोक कथाई कि किस के राम और कैसे राम देखो इसके बाद कि कुमाओं की लोक गाथाएं लोक कथाईं देखो यह हमने बनाया कुमाओं की लोक कथाई अब कुमाओं के अंदर हम पढ़ेंगे बारा मंडल की लोग कता हैं बारा मंडल साइद देरा दोन बढ़ता है तो यहां पर इनकी बारा मंडल की लोग कता हैं देखो चंपाउत की लोग कता हैं इनोंने लिखी यहां पर चंपाउत पढ़ेगा थोड़ा सा चंपाउत की लोग कता हैं इनोंने किया है यंनों ने टोटी प्रदेश की वहद नने लिखिए लिक्षा अने के विकल्प और जो जनपक्स है एक सांस्कृतिक पत्रिका के संस्पाधन किया था बाई विकल्प और जनपक्स एक सांसकर्तिक पत्त्री कहा है इनका इन्होंने समपादन किया था और एक इनकी महाभोज कहानी है महाभोज महाभोज इनकी कहानी है उसके लिए ने उत्तरपरदेश हिंदी संस्थान का प्रेम चंद पुरुषकार इनको दिया गया था महभुज कहानि के लिए ने यूपि हिंदी संसान का प्रेम चंद पुरुषकार दिया गया और इक लिएन्जे मुटそれで के लिए दिया गया मुट वेह ऊतते हैं इनके डेरे कें उन्दर जहां पर häंस है सरफ है च्वोडे चोटशियक उत्तर हिर्म हैं वागेवे लोग गई वागा देते हैं दरे वाले गय। तो I hope यहाँ वीडियो आपको अच्छे लगी होगी अगर भाई आपको वीडियो अच्छे लगी हो तो प्लीज यार इसको वीडियो को लाइक करकर चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा और ऐसी और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब कीजेगा धन्यवाद